JAGTE RAHO. अष्टावक्र गीता। यहाँ जनक बोलते हैं, अहो निरंजना शांतो बोधो अहम प्रकृते परा एतावंतमहम कालम मोहेनेव विडंबिता। आश्चर्य है कि मैं तो शुद्ध शांत ज्ञान स्वरूप एवं प्रकृति से परे हूँ, किंतु इतने समय तक अज्ञान ने ही मुझे भ्रमित कर रखा था। यहाँ अष्टावक्र नहीं बोलते, यहाँ जनक ही बोलते हैं। क्या कि मैं इतने समय तक अज्ञान के कारण भ्रमित रहा, मैं शरीर हूं ही नहीं। जनक बोलते हैं, अभी तक मैं अपने आप को जो देह है समझ रहा था, वाकई में मैं तो वो हूं ही नहीं। जनक कहता है मैं तो ज्ञान स्वरूप हूं। जनक अपनी गलती मानता है गुरु के सामने, अष्टावक्र के सामने। तभी जनक को अपने नए ज्ञान का बोध हुआ। उसे बोध हुआ कि वह ज्ञान स्वरूप है, परमात्मा स्वरूप है, साक्षी है। लेकिन तुम्हारे साथ क्या दिक्कत आती है, तुम अपने अहंकारवश तुम अपनी गलती मानते ही नहीं। तुम कोई पीछे से बीस तीस वर्ष से भ्रमित हो रखा है, कोई चालीस पचास वर्ष से, तुम अपने वही पुराने ढर्रे को ढोए जा रहे हो। लेकिन अभी तक आत्म तत्व का बोध का, परमात्मा का, साक्षी का, दृष्टा का अनुभव नहीं हुआ। लेकिन तुम अहंकारवश ये भी नहीं मानते, जनक की भांति ये भी नहीं कहते, अहो मैं अभी तक अज्ञान में ही ग्रसित रहा। तुम देखो, तुम जिन साधु संतों के साथ, तथाकथित महात्माओं के साथ पिछले तीस पचास वर्षों से जुड़े रहे, क्या तुम्हारे अंदर परमात्मा की किरण चमकी? क्या ज्ञान का सूर्य प्रकाशित हुआ? अगर नहीं हुआ तो उस चीज़ को स्वीकारो मैं यही तो कह रहा हूँ, जिस दिन तुम अपनी गलती को मान जाओगे, तुम स्वयं मेरे बिना बुलाए मेरे पास आ जाओगे और फिर तुम मेरे नए ज्ञान को स्वीकारोगे। नया ज्ञान वो तुम्हें तुम्हारे पुराने ज्ञान से मुक्त कराएगा। किसी तथाकथित साधु संत महात्मा ने तुम्हारा पूरा जीवन व्यर्थ कर दिया, खराब कर दिया, लेकिन इसमें दोष तुम्हारा ही है। तुम गए क्यों थे वहाँ? तुम क्या देखने गए थे? किसी ने अपने हाथ से भभूत निकाला, किसी ने अपने हाथ से सोने की वस्तु निकाल ली, किसी ने तुम्हें देवी देवताओं के दर्शन करा दिए, किसी ने तुम्हारे बिगड़े हुए काम बना दिए। ये चमत्कार देखने ही तो गए थे ना। और फिर अगर जीवन बर्बाद हुआ, अगर परमात्मा का अनुभव नहीं हुआ, अगर मोक्ष का अनुभव नहीं हुआ, अगर मुक्तमय जीवन का अनुभव नहीं हुआ, तो इसमें गलती किसकी? सबसे ज़्यादा तुम्हारी। तुम अपनी गलती को मानो, अहंकार को छोड़ो। तुम जिस दिन अपनी गलती को मान जाओगे, अपनी भूल को स्वीकार कर लोगे, फिर तुम्हें मेरे यहाँ आने में जरा सी भी देर नहीं लगेगी। जिन जिन्होंने अपने अहंकार को छोड़ा, अपनी गलती को माना, वह मेरे यहाँ आए, उन्होंने संन्यास लिया तथा अपना नया जीवन आरंभ किया और परमानंद का अनुभव किया, मुक्ति का अनुभव किया, दृष्टा बने, साक्षी बने। अपने अज्ञान को पहचानो कि तुम अभी तक अज्ञान में थे। जिन जिन ने अपना अहंकार छोड़ा, अपनी भूल को माना, अपने अज्ञान को माना और अहंकार का त्याग कर मेरे पास आ गए, मैंने उन्हें सत्य का मार्ग दिखाया। अगर तुम नहीं भी आना चाहते कोई बात नहीं, तुम मुझे घर बैठ के सुनो, या जिन तथाकथित महात्माओं के पास तुम जाते हो तुम उन्हें जाकर बोलो कि वह तुम्हें सत्य का मार्ग दिखाएं, मुक्ति का मार्ग दिखाएं, मोक्ष का मार्ग दिखाएं, वही मार्ग दिखाएं जो अष्टावक्र ने जनक को दिखाया था, वही मार्ग दिखाएं जिससे तुम भी जनक की भांति देहाभिमान छोड़ सको, तुम मुक्त हो सको, तुम दृष्टा हो सको, तुम साक्षी हो सको, तुम परमात्मा हो सको। तुम अपने दुख दूर करने के लिए साधु महात्माओं के पास, बाबाओं के पास मत जाओ। दुख दूर, तुमने सुना है ना, कई साधु महात्मा, कई बाबा लोग दुख निवारण समारोह लगाते हैं कि आओ हम तुम्हारे दुख दूर कर देंगे। क्या तुम्हारे दुख दूर हुए?
तुम्हारे या किसी के भी दुख दूर हुए? पहले भी बताया है, दुख सुख दोनों मन के भ्रम हैं। तुमने दुख माना तो दुख हुआ, सुख माना तो दुख सुख हुआ। तुम्हारे दुख दूर करने के लिए बाबा बैठे हैं, तुम जरा ध्यान से देखना उनकी आंखों में तुम्हारे दुख दूर हुए, वो तुम्हारे दुख दूर करने के बैठे हैं, वो स्वयं ही दुखी हैं। इस बात से दुखी हैं कि तुम्हारी जेब का धन उनकी जेब में कैसे आए। तुम देखो तो सही, तुम क्या करने चाहते हो। तुम्हें अध्यात्म सीखना है, तुम्हें दृष्टा होना है, तुम्हें मुक्त जीवन जीना है, और तुम दुख निवारण समारोह में जाते हो। तुम्हें परमात्मा का अनुभव करना है और तुम संसारिक वस्तुओं को चमत्कार देखना पसंद करते हो। पहले अपने आप तो निर्धारित करो कि तुम्हें क्या चाहिए। मैं, मैं तुम्हें चमत्कार नहीं दिखाऊंगा, मैं चमत्कार दिखा ही नहीं सकता। चमत्कार दिखाना जादूगर का काम है। तुम मेरे पास आए, मैं तुम्हें अध्यात्म सिखा सकता हूँ, मैं तुम्हें साक्षी बना सकता हूँ, मैं तुम्हें दृष्टा बना सकता हूँ। बना सकता हूँ का मतलब ये मत समझ लेना कि मैं कोई मंत्र फूकूंगा और तुम बन जाओगे। नहीं, मैं तो तुम्हें उस मार्ग के ऊपर चलना सिखाऊंगा जिस मार्ग के ऊपर जनक चले, जिससे वह दृष्टा बने, साक्षी बने। मैं केवल अष्टावक्र का ज्ञान सही सही तुम्हें प्रदान करूंगा। तुम्हारे तथाकथित गुरुओं के कारण, उनके उपदेश के कारण तुमने अपने बीस तीस वर्ष खराब कर लिए। अब तो जागो, अब तो आगे बढ़ो। अगर उनकी बात मानोगे तो वह यही कहेंगे, उठो, जागो, भागो, कुछ उपाय करो, कुछ साधन करो, समाधि लगाओ, जप करो, तप करो, व्रत करो। लेकिन अष्टावक्र कहते हैं परमात्मा साधन साध्य नहीं है। और अष्टावक्र छोड़ो, तुम्हारी गीता भी यही कहती है, परमात्मा साधन साध्य नहीं है। तुम स्वयं देखो, क्या कोई ऐसा साधन तुम्हें कहीं भी मिला कि इस साधन को, अमुक साधन को इतना इतना कर लो तो तुम्हें मुक्ति का अनुभव हो जाएगा, परमात्मा का अनुभव हो जाएगा? नहीं, परमात्मा साधन साध्य है ही नहीं। जो महात्मा दैहिक अवस्था में जीता है वह तुम्हें दैहिक उपाय ही बताएगा। मैं तुम्हें दैहिक उपाय नहीं बताता हूँ। अष्टावक्र दैहिक उपाय की बात ही नहीं करते हैं। अष्टावक्र तो कहते हैं, हे जनक, तू मुक्ति ही है, तू साक्षी ही है, तू अपने आप को पहचान। तुम्हारा धर्म गुरु कर क्या रहा है? वह भाग रहा है। संसार छोड़ो, जंगल भागो।
क्यों? धंधा नहीं चला, नौकरी करने की हिम्मत नहीं हुई, महात्मा बन जाओ। पत्नी मर गई, महात्मा बन जाओ। कोई संकट आ गया, महात्मा बन जाओ। वह भागे जा रहा है। भागने से ज़िंदगी नहीं चलती और भागने से परमात्मा भी नहीं मिलता। तुम्हें पहले भी बताया था ना, संसार एक चाक स्वरूप है, जैसे बैलगाड़ी का चाक। चाक चलता है लेकिन चाक के बीच की कील वो स्थिर रहती है। संसार चलता है, परमात्मा स्थिर रहता है। अगर तुम्हें परमात्मा का अनुभव करना है तो बैठो, शांतचित होकर बैठो, निर्विकार होकर बैठो, शून्य होकर बैठो। तुम बैठोगे तभी तुम्हें परमात्मा का अनुभव होगा। तुम ध्यान से देखना, भगोड़ा होने से जिंदगी नहीं चलती। तुम संसार छोड़ के भागने की मत सोचना, भागना बिल्कुल मत भागना, संसार में से मत भागना। संसार में रहना, अपने कर्म क्षेत्र में रहना और दृष्टा होकर अपने संसारिक जीवन का निर्वाह करना। तुम्हें भगवान ने बुद्धि दी है, योग्यता दी है, उस योग्यता को भगवान की सृष्टि में सृजन कार्य में लगाओ। अगर भगवान ने तुम्हें योग्यता दी है तो इसीलिए तो दी है ना कि तुम कुछ सृजन करो, तुम संसार में सुंदरता बढ़ाने में कुछ कार्य करो। अगर भगवान को तुम्हारे अंदर सृजनात्मक कार्य नहीं चाहिए होते तो भगवान तुम्हें बुद्धि ही नहीं देते। अगर परमात्मा नहीं चाहते कि संसार आगे बढ़े तो वह स्त्री को बांझ बनाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। भगवान चाहते हैं, परमात्मा चाहते हैं ये संसार आगे बढ़े, फले फूले, लेकिन तुम देखो तुम्हारा महात्मा क्या कर रहा है। वह तुमसे संसार को छुड़ा रहा है। तुम संसार में रहो, दृष्टा बन के रहो, साक्षी बन के रहो, तभी तुम्हें उस परमात्मा का अनुभव होगा। परमात्मा पहले भी तुम्हें बताया है, परमात्मा किसी अन्य ग्रह से आया हुआ, विराट रूप धरा हुआ, कई हाथों पैरों वाला, ऐसा परमात्मा तुम्हें जीवन भर नहीं मिलेगा। हाँ, मंदिर की मूर्तियों में मिल सकता है, लेकिन साक्षात रूप में परमात्मा ऐसा नहीं मिलेगा। परमात्मा तो जब भी मिलेगा तुम्हें कण कण में मिलेगा।
हर व्यक्ति के अंदर मिलेगा, परमात्मा का अनुभव होगा, तभी तुम कह सकते हो कि तुमने परमात्मा को देखा, तुम्हारे अंदर वो प्रेम की किरण उतरी जिसके कारण तुम समस्त सृष्टि से प्रेम करने लग गए। परमात्मा चाहता है तुम भी सृजन करो। किस प्रकार? देखो, एक छोटा सा पौधा, गुलाब का पौधा, फूल खिलता है, महकाता है, एक वृक्ष तुम्हें फल देता है, तुम्हारा पेट भरता है, वह सृजन करता है। फूल तुम्हारे जीवन में सुगंध भरता है, पानी तुम्हें प्यास बुझाता है, तुम्हें तृप्त करता है। समस्त सृष्टि, परमात्मा रूपी सृष्टि सृजन करने में लगी है और तुम्हारा महात्मा तुम्हें उस सृजन से, उस सृष्टि से भगाने में लगा है, उस सृष्टि को उजाड़ने में लगा है। तुम देखो तो सही उसकी मूर्ता को। अष्टावक्र कहते हैं, तुम संसार में रहो, अपना कार्य करो, केवल दृष्टा होके जीवन जियो, साक्षी होके जीवन जियो। यही अष्टावक्र का मार्ग है। अष्टावक्र कहते हैं, जिस प्रकार प्रकृति सृजन कर रही है, प्रकृति अपना कार्य कर रही है, उसी प्रकार तुम भी अपना कार्य करो, लेकिन अपने में कर्ता भाव मत रखो, देहात्मक बुद्धि मत रखो, अपने में साक्षी भाव रखो, दृष्टा भाव रखो, तभी तुम उस मुक्त जीवन का आनंद प्राप्त कर सकोगे। अष्टावक्र कहते हैं, तुम्हारा बंधन ही यही है कि तुम अनुष्ठान करते हो। अनुष्ठान क्या है? तुम कुछ और हो और कुछ और होने का उपाय करते हो, इसी को अनुष्ठान करते हैं। तुमने देखा कभी गेंदे का फूल ऐसा कोई उपाय करता है कि वह गुलाब का बन जाए? कभी नीम का वृक्ष ऐसा कोई उपाय करता है कि वह आम का वृक्ष बन जाए? कभी नहीं। जो जैसा है वो उसी में खुश है, संतुष्ट है। केवल मनुष्य नहीं, तुम नहीं। क्यों? क्योंकि तुम्हें तुम्हारे तथाकथित धर्मगुरु ने एक ऐसी दौड़ में लगा दिया है कि तुम यहाँ से भागो, तुम्हें कुछ होना है, तुम्हें कुछ करना है, तुम्हें मुक्त होना है, तुम्हें वैकुंठ जाना है, तुम्हें स्वर्ग जाना है। जरा देखो तो सही तुम किस दौड़ में लगे हो। क्या उस दौड़ का कोई अंत भी है?
तुम्हारा धर्म गुरु तुम्हारे अंदर हीन भावना का बीज बो देता है। क्यों? क्योंकि उसे तुम्हारे भीतर बैठा परमात्मा नजर ही नहीं आता। वह स्वयं शुद्ध है, इसीलिए तुम्हें भी निम्न मानता है, तुम्हारे अंदर निम्नता का अनुभव कराता है, तुम्हें तुम्हारे ही मुख से पापी होने को कहलवाता है। तुम उस चीज़ को पहचानो, मैं जो तुम्हें कह रहा हूँ उस चीज़ को मानो। अष्टावक्र कह रहे हैं कि हे जनक, तू स्वयं परमात्मा है, जिसको तू ढूंढ रहा है वो तू स्वयं ही है, तुम उसे पहचानो। तुम देखो, अगर तुम किसी धूर्त व्यक्ति के, मूढ़ व्यक्ति के चंगुल में फंस जाते हो, ऊपर से उसने महात्मा का वेश बना रखा है, तो वह क्या करता है? धीरे धीरे तुम्हें अपनी बातों में उलझाता है, तुम्हें अच्छा बताता है और तुम्हारे सारे सगे संबंधी मित्रों को गलत बताता है। वह धीरे धीरे तुम्हारे सारे सगे संबंधी मित्रों से तुम्हें छुड़वा देता है और धीरे धीरे तुम्हारे धन का हरण करता है। वह क्या कर रहा है? उसने तुम्हारे अंदर एक भावना पैदा कर दी कि तुम ठीक और वह जो तुम्हारा गुरु बना बैठा है वह भी ठीक, और पूरी सृष्टि गलत। पूरी सृष्टि में स्वार्थी आदमी भरे हुए हैं सिवाय तुम्हारे। यह किसने पैदा की तुम्हारे अंदर बात? जरा सोचो, उसे पहचानो। यही तो मैं कह रहा हूँ, तुम आँख खोलो, देखो, जागो, सोचो, JAGTE RAHO.